हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल HB SURAJPLay में। फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। फ्रेंड, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ।
पाकिस्तान ने Hong Kong को हराया है ना, उतने रन तो वो इंडिया के खिलाफ बना भी नहीं पाए थे, इसलिए पा-, पाकिस्तान वालों ज्यादा खुश मत होना, संडे के दिन फिर से तुम्हारा टाइम पास टीवी तोड़कर होने वाला है।
अरे यार यहाँ पे जिसकी भी तारीफ करो ना कुछ उल्टा सीधा हो जाता है। अब हमने दो दिन पहले एक वीडियो में जड्डू भैया की तारीफ क्या कर दी, लग गई नजर उनको। इंजरी की वजह से Asia Cup से पहली फुर्सत में निकल चुके हैं वो बाहर, उनकी जगह पर अक्षर पटेल को टीम में शामिल किया गया है। वर्ल्ड कप से पहले जैसे जैसे खिलाड़ी इंजर्ड होते जा रहे हैं, मेरे सर में बैक पेन बढ़ने लगा है। बउआ, पाकिस्तान के खिलाफ जड्डू भैया ने बढ़िया इनिंग खेली थी, अब हमें उनके बिना आगे के टूर्नामेंट में खेलना पड़ेगा।
लेकिन कोई खेले ना, जीतेंगे कैसे? वीडियो पूरी देखना, आपको समझ में आ जाएगा।
फिलहाल हम आपको बता देते हैं कल के Hong Kong वर्सेस पाकिस्तान के मैच का हाल। ऐसा मैच जो शुरू होने से पहले ही पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस की सूखी पड़ी थी। सपने में तो उन्होंने फाइनल में इंडिया को हराने की तैयारी भी कर ली थी, लेकिन ठिकाना वो जानते हैं कि Hong Kong का भी नहीं था। हाँ। Hong Kong एक ऐसी टीम है जिसमें सबसे ज्यादा खिलाड़ी पाकिस्तानी मूल के हैं। अगर एक आध ने कल के मैच में वहां का नेशनल एंथम भी गा दिया हो ना तो कोई हैरानी की बात नहीं है। Hong Kong के कैप्टन निजाकत खान एक वक्त पर पाकिस्तान के लिए ही क्रिकेट खेलना चाहते थे। Babar Azam उनके फेवरेट प्लेयर हैं, लेकिन विधि का विधान देखिए, कल वहीं निजाकत खान Babar Azam के साथ पाकिस्तान के खिलाफ टॉस करने मैदान में उतरे और टॉस जीत भी गए। टॉस जीतकर उन्होंने वही किया जो इंडिया के खिलाफ किया था, यानी पहले फील्डिंग। और एक वक्त पर उनका डिसीजन सही भी साबित हो रहा था। दुनिया के नंबर एक बल्लेबाज Babar Azam बहुत वक्त दुनिया के एक नंबर बल्लेबाज नहीं बने रहेंगे, क्योंकि Asia Cup में लगातार दूसरी बार फ्लॉप हुए।
मगर क्यों?
ऊपर से नंबर दो और नंबर तीन के बल्लेबाज रन पर रन बनाए पड़े। नंबर तीन सूर्य कुमार यादव ने तो Hong Kong को धोया ही था, कल नंबर दो मोहम्मद रिजवान ने भी बिल्कुल यही किया।
रिजवान ने फखर जमान के साथ मिलकर इतने रन बनाए कि Hong Kong वालों की चार पांच बार बैटिंग आती ना तो भी चेज नहीं कर पाते। रिजवान ने सत्तावन में अठहत्तर नॉट आउट, फखर ने इकतालीस में तिरपन।
क्या
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लौंडा।
आई मीन नाम है।
अच्छा
सॉरी, तुझे लगा?
हाँ सबको लगा।
सॉरी। फखर जमान ने इकतालीस में तिरपन की बढ़िया पारी खेल के बेस सेट कर दिया था, ठीक वैसा ही जैसा Virat Kohli ने किया था।
और फिर सूर्य कुमार यादव वाला पार्ट पाकिस्तान के लिए किया खुशदिल शाह ने, जिनकी पंद्रह गेंदों में पैंतीस रन की पारी ने पाकिस्तानी फैंस का दिल खुश कर दिया। उन्होंने अपनी पारी में पांच छक्के लगाए। इंडिया ने Hong Kong के खिलाफ एक सौ बानवे बनाए थे, पाकिस्तान ने उस पर एक ऐड कर दिया, बोले तो एक सौ तिरानवे बनाए।
लेकिन हमारे लिए ये मैच बहुत बढ़िया साबित हुआ। क्यों? क्योंकि हमने इस मैच Hong Kong के जिन फैंस को ये उम्मीद थी कि उनकी टीम पाकिस्तान को टक्कर देगी, पाकिस्तान ने उस उम्मीद की बत्ती बना <laughs> उम्मीद की बत्ती बनाकर Hong Kong के दाएं हाथ में दे दी।
अच्छा, मुझे लगा
हाँ, गंदा मत सोचिए, आगे बढ़िए।
मेरा भाई Hong Kong की इनिंग के पहले ओवर में टॉयलेट गया था। जब तक वापस आ पाता, Hong Kong की पूरी टीम पवेलियन लौट चुकी थी।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
ऐसा लग रहा था कि इंटरनेशनल टीम गली क्रिकेट टीम से खेल रही है। इंडिया के खिलाफ मैच में बॉलिंग करके हीरो बने नसीम शाह ने इंजरी से वापसी करते हुए दो ओवर में दो विकेट लिए। लेकिन Hong Kong का असली बेड़ा गर्क तो पाकिस्तान के स्पिनर शादाब खान और मोहम्मद नवाज ने किया। ऐसा लग रहा था कि ये दोनों हर बॉल पर विकेट ले लेंगे। अंत में कुछ यूं हुआ कि Hong Kong चौंसठ गेंदें खेलकर ऑल आउट हो गई। उनसे रन बने सिर्फ अड़तीस। इससे ज्यादा रन तो उन्होंने पिछले मैच में अर्शदीप सिंह और आवेश खान के खिलाफ बना दिए थे।
पाकिस्तान ने 155 रनों से मैच जीता और सुपर फोर में अपनी एंट्री पक्की कर ली।
सुपर फोर में इंडिया पाकिस्तान, श्रीलंका और अफगानिस्तान के खिलाफ मैच खेलने उतरेगी। लेकिन पहला मैच और सबसे स्पेशल मैच होने वाला है कल पाकिस्तान के खिलाफ दुबई में। उस मैच का प्रीव्यू लेकर हम हाजिर हो जाएंगे आपके सामने कल सुबह के वीडियो में। बउआ लेकर मतलब
मतलब आज बउआ पाकिस्तान फोन मिलाने वाला है और किसी के मजे लेने वाला है दूसरे मैच से पहले। क्या समझे?
नहीं समझे, नहीं समझा देना थोड़े टाइम।